आज हम दस्कस करने जा रहे हैं 36 गड़ में जंजातियों के संबंध में तो 36 गड़ में जंजाती के उपर हम पहले विस्तार से चर्चा करेंगे और उसके बाद फिर लोग कला संस्रती में लोग नाट तीस तेवार वगरा की तरफ आगे बढ़ेंगे जान दीजेगा इस फोरे शेशन में जिन भी चीजों के उपर हम डस्कस करते हैं यहां से जो 36 गड़ के 50 प्रशन आपके आते हैं तो उस में से कम से कम 15 से 20 प्रशन जो हैं यहां से आते हैं और उस 15 से 20 में से लगभग 10 प्रश्न जो हैं आपको पहले परीच्छा में पूछे जा चुके हैं, वो repeat होते हैं, आदे से ज़्यादा पुराने कोशने repeat होते हैं, format थोड़ा अलग होता है, तो आराम से डिस्कस करते वे इसकी तरफ हम आगे बढ़ेंगे, तो 36 गड़ में जन जातियों के संबंद में हम देखें, तो 36 गड़ जो है जन जाती बहुल ये राज्य है, मतलब की राज्य की कुल जन संख्या का 30.6 प्रतिशत, ज्यां दिजेगा, राज्य की जो कुल जन संख्या है, उसका 30.6 प्रतिशत जो है, जन जाती है, अनुसूचि जंजाती है राज्य की कुल जंससंख्या का 30하는데 6 2 प्रतिशत क्या है अनु सूम्चीत जन जाती आर्यवस TWCER तो तो अनुसोचित जंजाती या जन जाती वहले राज्य तो मुख्य रूप से जन्जाती महल्य राज्यों में 36 जारकंड मत्यप्रदेश औरीशा यह देश के प्रमुक जन्जाती महल्य राज्य है कौन-कौन से 36 जारकंड जारकंड औरीशा ज्यान लखिएगा इसका अब बात करें कि देश में जो कुल जड़ जाती अनुसुचित जन्जाती की जो अबादी है देश में जो कुल अभी मैंने आपको बताया 36 जड़ की कुल अबादी का 30.62 प्रतिशत जो न्यूमेरिक वैल्यू में कहें तो कितना है 78,22,902 ठीक है जड़ गणना बश्ट 2,011,190 ठीक है अब हम देखें कि देश में जो कुल जड़ जाती जड़ संख्या है जो कुल स्टी पॉपुलेशन है उसका देश का कुल कितना 7.5 प्रतिशत 36 गण में निवास करता है देश का कुल कितना तो देश का 7.5 प्रतिशत 36 गण में निवास करता है यह तीन पहले important portion हो गए जिसमें से यह दोनों प्रतिशत जाना important होते हैं राजी की कुल जन संख्या का 30.6 प्रतिशत अनुसूचित जन जाती है और देश की कुल जन संख्या देश में जो कुल अनुसूचित जन जाती जन संख्या है उसका 7.5 प्रतिशत 36 गण में निवास करता है दोनों में डिफरेंस है, ज्यान रखी गए ये देश की कुल जन संख्या नहीं है, देश में कुल जो अनुसूची तजनजाती की अबादी है, उसका 7.5 प्रतेशत चाथिस गड़ में निमास करता है अब सविधानी प्रावधानों की तरफ हम पहले चर्चा करेंगे, तो 36 गड़ में अनुसूची तजनजाती की लिस्त में, सविधान में कितनी जनजातीयों का वर्णर है, तो 42, कितना? 42, ठीक है? तो 36 गड़ में कुल 42 प्रकार का अनुसूची तजनजाती सम्मुव पाया जाता है, कितने प्रकार का? 42 प्रकार का, इस अनुसूची तजनजाती सम्मुव को भारतीय समिधान के किस अनुच्छेद में सूची बद्ध किया गया है, किस अनुच्छेद में, तो अनुच्छ 342 को आप ध्यान रखेंगे तो यहां से एक चीज क्लियर हो जाता है अनुछे 345 में उचीवत है और कितने प्रकार की जन्जाती 36 में पाई जाती है तो यह 42 जो है दोनों में common हो जाता है अब दूसरा प्रश्चन यहां पर यह उत्पन होता है कि अनुछे 342 में कोई भी जन्जाती आएगी की नहीं आएगी इसकी घोषना कौन करता है इसमें सामिल कौन करता है तो इसमें सामिल करने का जो अधिकार है वो राश्टपती के बास है ठीक है तो अनुछे 342 में किसी इसमेंटी समयों को कौन सामिल करता है तो राश्टपती सामिल करता है जान रखेगा देश का राश्टपती भारत का राश्टपती ठीक है और किसे से परामर्स ग्रहन करता है कहा जाए तो संबंधित राजिके राजिपाल से परामर्स ग्रहन करता है संबंधित राजिके राजिपाल से परामर्स ग्रहन करता है ध्याम नीजेगा राजिपाल सामिल नहीं करता है सामिल राश्टपती करता है लेकिन संबंदित राजे के राज्यपाल से राश्ट्रपती प्रावर्स करता है यहां पर अरिवास समझ में ठीक है अब हमारे समिधान में कुल 12 अनुसूचिया हैं है न भी तो उसमें से पाँचवी अनुसूची जो है अनुसूचित छेत्रों के प्रसासन से संबंदित है इसी वज़ा से च्छतिस गड़ में जो अनुसूचित जंजाती है तो समिधान की कौन सी अनुसूची च्छतिस गड़ में लागू होती है तो 36 गड़ है आपका मध्यब्रदेश है उडिसा है जारकंड है ये सभी जगा जो है पांचवी अनुसूची काम करती है लागू होती है ऐसे ही छटवी अनुसूची भी जो है वो ही अनुसूची छेत्रों के प्रसासन से संबंदित है पर इसमें स्टेट का नाम मेंशन है कि ये किन राज् मैं असम्हूँआ मिखाल्य हुआ ठीक है और त्रिपूरा हुआ और वही जोब नाम है ये छारोगी अनुसूची जोन से संबंदित है प्रावधान है नहीं हम अनुसूचित छेत्रों से संबंदित कौन सी अनुसूची छतिसगड़ में लागू है तो छतिसगड़ राज्य में समिधान की पांचवी अनुसूची लागू होती है ठीक है तो यह सब मत कोंट तर्थे है परिक्षा के दिश्टी कोंट से फिर इसमें पूछा जाए अनुस राओं सरवाधिक कौन सा है गोडड़ की है और नियुनतिन किसकी है सोर ले समझ के यह सारे मत अपूर्णत अथे होते हैं परिश्टा इनुस्त्तर हैं अब इसमें पूछा जाए राजिय मैं repeat कर रहा हूँ अनुसंधान एवं प्रसिक्छन सनस्थान कहा है तो ध्यान रखिएगा ये कहा है तो ये राएपूर में है कहा है राएपूर में है ये आपका बंड़े examination के लिए अपी महत्वण प्रश्ण हो गया ठीक है अब इसमें हम देखते हैं जिलों के अधार पर तो वर्दमान में 36 राज्य में कितने जिले हैं तो वर्दमान में राज्य में कुल 28 जिले हैं इतने जिले हैं 28 जिले हैं तो इसमें जनसंख्या के अधार पर हम देखते हैं कि सरवाधिक जनसंख्या वाला जिला कौुशा है या अनुसूची तो सरवाधिक जन्जाति जन्जाती जन्संख्या वाला जिला कौं सा है यह अशामैनिशन में फूर में भी ृत तो यह सरवाधिक है तो न्यूंतम इKay में आपका अब इसलिया मोलता है mort and अब इसको बोलते हैं जैसे च्छति जड़ें बोलते हैं जाना तो जाना को जाबे यहां से याल रख सकते हैं जबे मतलब जाबे तो जस्पूर में मैक्सिमम आब आती है बेमे तरह में नियूंतम है यह जनसंख्या के आधार पर मैंने आपको बताया लेकिन इसी को हम जाती प्रतीशत वाला जिला है सुक्मा सरवाधिक जनजाती प्रतीशत वाला जिला है सुक्मा ठीक है और इसमें नियूंतम है रायपूर ठीक है यहां से सब्द बनता है क्या सूरा ज्यान रखेगा तो यहां पे जाबे जाबे मतलब जस्पूर और बेमे तरह जनसंख्या क्या धार पर maximum और minimum दूसरा इसमें हम देखें क्या प्रतीशत क्या धार पर maximum है आपका सूरा मतलब सुक्मा और रायपोर ठीक है भी यह आपको ध्यान में रखना है one day examination के लिए सारी चीज़ें बहुत मत्रपूर है इसके बाद हम देखते हैं सविधान में ऐसे कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं जो जंजातियों से संबंदित हैं इसमें देखेगा आपको कुछ आर्टिकल्स मैंने यहां पर लिख रखे हैं आप लोग को एक्स्प्लेंग करने के लिए अब यहां से नए कोशन साने के फुल चांस हैं तो सबसे पहले यहां पर देखेगा अनुछेद 15 16 23 और 29 यह जो मैंने लिख रखा है यह जो चार आर्टिकल्स हैं तो अनुछेद 12-35 क्या होता है पंडामेंटल रैट्स मूल अधिकार तो मूल अधिकार के अंतर खताते हैं इस में हम सबसे पहले देखें कर अंचेद 15 और 17 14 यह जितने आरंटिकल्स है यह जनजातियों के विकास और जनजातियों के आरच्षन जनजातियों से संब्दें चाहें, तो अनुछे 15.4 में बताया गया है, जनजातियों का समाजिक तथा सैक्षिनिक रूप से विकास का प्रावधान, मतलब कि जितने भी राज्ये हैं, वह जनजातियों का समाजिक और सेक्षनिक रुप से विकास के लिए प्रावधान करेंगे नियब कारूंग बनाएंगे प्रयास करेंगे यह पंदराचार में दिया गया उनको अधिकार है फिर 16 चार 16 चार में सरकारी नौकरी में जंजाती के लोगों का प्रकनिधित्व देने हैं तू आरक्षण अनुछे 16 का चौथा पॉइंट है उसमें राज्य में सरकारी नौकरी में जंजाती लोगों का प्रकनिधित्व देने हैं तू आरक्षण का अधिकार यह दूसरा पॉइंट हो गया ठीक है फिर इसमें अनुछे 23 तो अनुछे 23 के अंतरगर जंजातियों के साथ दुर्वेव अनुछे 23 के अंतरगर और अनुछे 29 में जंजातियों को अपनी भासा बोली संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया है ठीक है तो ध्यान रखिएगा अनुछे 15 चार अनुछे 16 चार अनुछे 23 और अनुछे 29 तो यह मूल अंतरगर आने वाले आर्टिकल्स जो जंजातियों से संबंधित है ठीक है इसी करम में आप आगे देखे अनुछे 46 आर्टिकल 46 सेक्षणिक एवं आर्थिक विकास में सुरक्षा का प्रावधान जंजातियों के लिए किया गया है आर्टिकल 46 के अंतरगर जैसे एक उधारण के लिए मैं आपको बताओं तो कोई दूसरे वर्गता मतलब कि कोई जर्नल कैटेगरी या OBC समुदाय का या ST समुदाय का जो विक्टी है वो ST या दिवासी समुदाय के विक्टी के जमिक को नहीं खरीज सकता ऐसे प्रावधान दिये गए है यदि इस टाइप का कोई क्रे विक्रे होता भी है रजिस्ट् भीप्रकार से किसी प्रभण या किसी और माध्यम से उनकी जमीन को आप कपजा नहीं कर सकते खरीद नहीं सकते हैं न भी उन ही के समुदाय का वह जरूर ले सकता है वह पर्चेस कर सकता है तो इससे क्या होगा उनको एक आर्थिक निकास के लिए सबलता दे दी गई ऐसे ही देखें आर्टिकल 164 अनुछेर 164 का पॉइंट वन आर्टिकल 164 वन में देखिएगा 36 गड़ मंद्यप्रदेश ओडिशा जार्खन में जन्जाती मंतरी का प्राउधान है तो 36 गड़ प्रशासन के अंतरगर जो मंतरी परिशत का गठन होता है तो उसमें अनिवार लोप से स्वामिधान के अनुछेर 164 एक के अंतरगर एक जो होगा वो जन्जाती मंतरी होगा ठीक है? तो 36 गड़ में रिक्तब मंतरीयों की संख्या 13 हो सकती है कुल गड़ान सभा सदस्यों का 15 पुजिशत इसके बारे में हम पहले चर्चा कर चूके है फिर इसमें देखेगा आर्टीकल 244 अनुछे 244 इसमें जन्जाती छेत्रों में छटवी अनुशूची के अंतरगर स्वासासन की विवस्था की बार के लिए है फिर आर्टीकल 275 अनुचे 275 में देखेगा विसेस अनुदान की विवस्था भारती समेदान में जन्जाती छेत्रों के विकास के लिए जन्जातियों के विकास के लिए विसेस अनुदान की विवस्था की गई है तो अनुचे 244, 275 हो गया, फिर देखेगा अनुचे 230, अनुचे 230 के अंतरगर्द लोगसभा में आरक्षन का प्रावधान है, तो अनुचे 230 के अंतरगर्द किया जाता है, और अनुचे 325 में भ्यान दिजेगा, तो इसमें पुना सरकारी में अपना वक्रियों में जन जाती हों तो प्रदों का आरक्षन, ज्यां दिजेगा, यहां पे क्या है, प्रतेनि रिर्प देने हैं तो आरक्षन है, दोनों में थोड़ा सा डफ्रेंस है, तो आर्टिकल 335 भी यहां पर है, फिर अनुचे 338 का में इ यह 89 समिधान संसोधन से इसको जोड़ा गया है, आर्टिकल 338 में पॉइंट का जो है, इसके अंतरगर राष्टी अनुसोची तजन जाती आयो के गठन का प्रावधान है, किसका राष्टी अनुसोची तजन जाती आयो के गठन का प्रावधान है, अब इसका गठन कौन कर भुआ तो झीजम नीवति कोंन करता राश्ट्रण करता है यह भी ध्यान में रखिएगा तो यह उत्यतनी रावधाने सब्राइलिकर करें उसके भोंगर कितने सारे